नमस्कार मेरे प्यारे किसान साथियों, जैसा कि आप लोगों ने थंबनेल में देखा, आज हम sabjiyon में कीड़ा लग जाता है उसके निवारण के बारे में हम आपको बताएंगे। यह जो आप देख पा रहे हैं यह एक सब्जी का फॉर्म है। यहाँ पर फ़िलहाल सेम का खेती किया गया है। इसके बारे में हम आपको आइए आपको डिटेल्स से बताते हैं। तो चलिए हम आपको बैक कैमरे से दिखाते हैं कि इसमें क्या प्रॉब्लम है और इसका निवारण कैसे किया जाए। तो आप क्लियरली देख सकते हैं कि यह अभी छोटा-छोटा बेल है, अभी मतलब धीरे-धीरे लत्ती ऊपर फैल रहा है, अभी पूरी तरह से नहीं फैला हुआ है। जब पूरा फैल जाएगा तो वो पूरा अंधेरा हो जाता है, पूरा किसी भी खेत में आप पूरा अंधेरा हो जाएगा नीचे सेट के नीचे। अभी यह देख रहे हैं थोड़ा बहुत फलना शुरू हुआ है, इसमें फूल भी लगा हुआ है, फल भी लगा हुआ है। चलिए अब हम आपको इसकी समस्या के बारे में बताते हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं किसी भी सब्जी में कीड़ों की समस्या बहुत बड़ी समस्या होती है। यह आप देख रहे हैं कि इस तरह से कीड़ा छेद करके उसके अंदर जा चुका है और वहाँ पर पूरा मतलब ब्लैक स्पॉट टाइप का हो जाता है। उस तरह से आपको यह ऐसा कीड़ा होता है कि अगर आप इसका रोकथाम नहीं करेंगे तो आपके धीरे-धीरे पूरे फसल में फैल जाएगा। यह कीड़ा अनेक फसलों में लगता है कि कभी-कभी करेला में भी लग जाता है। यह इतना खतरनाक कीड़ा है। चलिए तो हम आपको इसके बारे में और डिटेल्स दिखाते हैं और इसका कौन से दवा से इसका निवारण होगा उस तरह उसका हम बारे में हम आपको बताते हैं। यह जो आप दो दवा देख रहे हैं, यह हमने उस कीट लगे हुए जो लत्ती है, फसल है, उस पर हम स्प्रे करने के लिए लाए हैं। यह दो दवा जो आप देख रहे हैं, दोनों का कॉन्सेंट्रेशन बहुत ही अच्छा होता है, बहुत ही अच्छे तरीके से काम करता है। पहला जो है पाउडर फॉर्म में है और दूसरा जो है यह लिक्विड फॉर्म में आता है। यह गाढ़े मतलब उजले कलर का लिक्विड होता है। इसका प्राइस आपको ग्यारह सौ से बारह सौ रुपया पड़ सकता है। हालांकि इस पर प्राइस रेट तेरह सौ पचपन रुपया लिखा हुआ है, आप क्लियरली देख सकते हैं। हमेशा आप इसका एक्सपायरी डेट चेक कर ले कोई भी दवा का, क्योंकि जहर भी है फिर भी आप एक्सपायरी डेट चेक करके ही लें। अब इसका जो आप अथी देख सकते हैं spinetoram 11.7% sc होता है। यह बहुत ही मतलब ख़तरनाक केमिकल है। आपको किसी भी तरह का मतलब कीट आपके फसल में लगा हुआ है उसको नष्ट कर देगा। यह ख़तरनाक होने के बावजूद भी ग्रीन लेवल के अंदर आता है, क्योंकि यह अथी ये राष्ट्रपति से सम्मानित भी किया जा चुका है। इस केमिकल यूज करने वाले बहुत सारी कंपनी को, बहुत सारी कंपनीज अपने दवा में spinetoram 11.7% का यूज करती है। यह एक ट्रांसलेमिनर होता है, क्योंकि ट्रांसलेमिनर का अर्थ होता है कि आप किसी भी sabjiyon में हमेशा स्प्रे करें तो ध्यान में रखें कि ट्रांसलेमिनर आपका जो वह जो कीटनाशक हो ट्रांसलेमिनर हो, क्योंकि ट्रांसलेमिनर होने के कारण जो होता है पत्ती के एक साइड में भी आप अगर स्प्रे कर देंगे तो वह दूसरे साइड से अपने आप वो रिस्क निकल जाता है, एब्जॉर्ब कर जाता है और दूसरे साइड से निकल जाता है। इससे क्या होगा कि आप अगर एक साइड भी स्प्रे पड़ गया तो दूसरे साइड में ऑटोमेटिक है कि अथी दूसरे साइड में अगर कीड़ा बैठा हुआ है या उस साइड स्प्रे नहीं हुआ तो इस साइड से उस साइड जाकर भी आपको जो कीड़ा होता है उसको आपको नष्ट कर देगा। और इतना सबसे अच्छी बात तो इसकी ये है कि यह इतना खतरनाक कीड़ों के लिए केमिकल होने के बावजूद भी यह ग्रीन लेवल के अंदर आता है, इसके कारण इंसानों को उतना ज़्यादा नुकसान नहीं पहुंचाता है। जो आप दूसरी दवा देख रहे हैं जो कि ग्रीन कलर के पैकेट में है, यह राइड कंपनी का आता है, इसको tagride भी बोलते हैं। इसमें acetamiprid 20% SP होता है, जो कि एक पाउडर फॉर्म में आता है, जो कि वाटर सोल्यूबल है। दोनों दवा का कॉम्बिनेशन बहुत ही अच्छा है। इस दोनों का दवा का कॉम्बिनेशन करके अगर आप स्प्रे करते हैं तो किसी भी प्रकार का इंसेक्ट है वो पूरा नष्ट हो जाएगा, आपके खेत से ही नष्ट हो जाएगा। बात करें इसके डोज की तो एक गैलन जो एक पंद्रह लीटर का गैलन होता है उसमें पच्चीस ग्राम रखा जाता है। और ये जो champion जो दवा लिक्विड है यह एक लिक्विड पाँच गैलन के लिए आता है, तो मतलब पाँच भाग में इसको बांट ले और एक उतना उतना एक एक गैलन में डाल दें।
दोस्तों, अगर आप जानना चाहते हैं कि हम इफ्को नैनो यूरिया का प्रयोग कैसे करें या फिर उसको कीटनाशक में मिला सकते हैं या नहीं, उसके बारे में पूरा डिटेल्स देखने के लिए लेफ्ट वाला वीडियो देखें, नहीं तो खेती बाड़ी से संबंधित और सारा वीडियो देखने के लिए राइट वाला प्लेलिस्ट देखें। दोस्तों, अगर आपको यह इन्फॉर्मेशन अच्छा लगा तो वीडियो को जरूर लाइक करें और हमारे चैनल Farming technology को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।